हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE app.
बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। बीजेपी सांसद और दिल्ली बीजेपी अध्यक्ष Manoj Tiwari के आपने कई गाने सुने होंगे।
लेकिन ये जो गाना वो सुना रहे हैं पूरे देश को, ये एक संदेश दे रहा है और भोजपुरी अंदाज में दे रहा है। Manoj Tiwari ने इस बार कोई फिल्मी नंबर नहीं गाया, बल्कि कोरोना पर एक कविता लिखी है और गाई भी।
और Manoj Tiwari को जब भी आपने सुना होगा, सिर्फ फिल्मी गीत ही उन्होंने नहीं गाए, उन्होंने कई सारे भक्ति गीत भी गाए हैं भोजपुरी स्टाइल में। कोरोना पर लोगों को सावधान करने वाली ये कविता आप भी सुनिए, पसंद आए तो शेयर भी कीजिए।
सांसद Manoj Tiwari दिल्ली बीजेपी अध्यक्ष भी हैं, खुद अपना ख्याल कैसे रख रहे हैं कोरोना वायरस के इस समय में, ये कविता उन्होंने लिखी है कोरोना के संबंध में, क्योंकि न सिर्फ अपने आप को बचाना है बल्कि देश को भी बचाना है, जागरूकता फैलानी है।
माना कि कोरोना आइल है एक आफत भारी, माना, मगर चिंता जनि कर, हारेगी ई बीमारी, हारेगी ई बीमारी केवल सावधानी से, बार बार धोवा हाथ तू साबुन पानी से। ये मंत्र है, कविता भी है। बार बार धोवा तू हाथ साबुन पानी से। अगर इफेक्टेड है केहू तब मास्क लगावा, अगर इफेक्टेड हो केहू तब मास्क लगाओ, अगर कहीं हॉस्पिटल में गए हो तबे मास्क लगाओ, बिन कारण मत मास्क मास्क के झंझट लाव, बिन कारण मत मास्क मास्क के झंझट लाव। भीड़ भाड़ से बचा, जरा लम्बे से मिलना, मतलब समझ लेते होंगे लोग कि भीड़ भाड़ से बचा, जरा लम्बे से मिलना, अब बहुत जरूरी ना हो तो मत घर से हिलना, जरूरी हो तो जाइए। 10-15 दिन में ये आफत शांत हो जाई, जैसे सब कुछ हो रहा बा, 10-15 दिन में ये आफत शांत हो जाई। और स्वच्छता ही बा सबसे बड़ी दवाई भैया, सबसे बड़ी दवाई। कहे मनोज मोदी जी के अब सीख बढ़ाव, उनकर बात बढ़ाओ। कहे मनोज अब मोदी जी के ई सीख बढ़ाव, पैनिक मत होख, कोरोना के ठेंगा दिखाओ।
वाह, तो ABP News के दर्शकों के लिए ये खास कविता, एक अमिताभ बच्चन की कविता आपने सुनी और अब ये Manoj Tiwari की कविता है जो कि देश हित में लिखी गई है और कोरोना से आप कैसे बचें इसमें इसका मंत्र है। कैमरामैन अजय तिवारी के साथ Ravikant, ABP news, Delhi.
News channel इतिहास की सबसे बड़ी सीरीज।
प्रधानमंत्री सीरीज 2, शनिवार रात 10 बजे।